हाँ तो दोश्तो आज हम सुनाने जा रहे हैं आपको वैदनाथ जियोतिरलिंग की कहानी बोलिए हर हर महादेव आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजेगा और कमेंट करके हमें बताई हमारी कहानी आपको चैसी लगी ओम नमस्षिवाय चुनो पौराणिक कथाओं की अनुसार यह जो तिरलिंग लंकापती रावड द्वारा यहां लाया गया था इसकी एक बड़ी ही रोचक था है रावड भगवान संकर का परमभक्त था शिव पौराण की अनुसार एक बार भगवान सिव को प्रसन करने के लिए हिमालय परवत पर जाकर शिवलिंग की स्थापना करके कठोर तपश्या करने लगा कई वर्सों तक तब करने के बाद भी भगवान संकर प्रसन नहीं हुए तब रावड ने शिव को प्रसन करने के लिए अपने सिर की आहूती देने का निश्चय किया विधिवत पूजा करते हुए दशानन रावड एक एक करके अपने नो सिरों को काट कर शिवलिंग पर चड़ाता गया जब दस्वा सिर काटने वाला था तब भगवान शिव वहाँ प्रकट हुए और रावड को बरदान मांगने के लिए कहा रावड को जब एक्षित बरदान मिल गया तब उसने भगवान शिव से अनिरोध किया कि वह उन्हें अपने साथ लंका ले जाना चाहता है शिव ने रावड से कहा कि वह उसके साथ नहीं जा सकते हैं वह चाहे तो यह सिवलिंग ले जा सकता है भगवान शिव ने रावड को वह सिवलिंग ले जाने दिया जिसकी पूजा करते हुए उसने नौ सिरों की भैट चड़ाई थी शिवलिंग को ले जाती समय शिव ने रावड से कहा कि इस जियोतिरलिंग को राष्ते में कहीं भी भूमी पर मत रखना अन्यथा ये वहीं पर इस्थापित हो जाएगा भगवान विष्णों नहीं चाहते थे कि ये जियोतिरलिंग लंका पहुँचे अतहा उन्होंने गंगा से रावड के पेट में समाने का अन्रोध किया रावड के पेट में जैसे ही गंगा पहुची रावड के अंदर मूत्र करने की इक्षा प्रबल वो उठी वह सोचने लगा कि शिबलिंग को किसी को सौप कर लगुशंका कर लें तभी विष्ण भगवान एक ग्वाले के वेश में वहां प्रकट हुए रावड ने उस ग्वाले बालक को देखकर उसे सिबलिंग सौप दिया और जमीन पर ना रखने की हिदायत दे जब मूत्र करने लगा उसकी मूत्र की एक्छा समाप्त नहीं हो रहे थी ऐसे में रावड को काफी समय लग गया और वह बालक शिबलिंग को भूमी पर रखकर विलुपत हो गया रावड जब लोट कर आया तब लाख प्रियाश करने के बाब जूद शिबलिंग वहां से टस से मस नहीं हुआ अंत में रावड को खाली हात लंका लोटना पड़ा बाद में सभी देवी देवताओं ने आकर इस जोत्रिलिंग की पूजा की और विधिवत रूप से इस्थापित किया पुलु हर हर महादेव वैदनाच जोत्रिलिंग की जये